नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel historical of Rajasthan xyz में स्वागत है। आज की जो वीडियो होने वाली दोस्तों अपने science से रिलेटेड होने वाली है। science में दोस्तों अपना टॉपिक चल रहा है डाइजेशन सिस्टम, यानी कि pachan tantra से संबंधित आज का वीडियो होने वाला है, जिसमें दोस्तों अपन इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो छोटी सी होने वाली है, वीडियो को पूरी देखना तभी जाके आपके लिए बेनिफिशियल होगी, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हुए देखते हैं दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन अपने सामने दे रखा है। तो सबसे पहला क्वेश्चन अपने सामने दे रखा है, दांतों के अध्ययन को क्या कहते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दांतों का जो अध्ययन होता है दोस्तों इसको क्या कहते हैं, तो अपना यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, दांतों के अध्ययन को किस नाम से जानते हैं दोस्तों, डेंटोलॉजी, ठीक है। दांतों के अध्ययन को किस नाम से जानते हैं दोस्तों, डेंटोलॉजी के नाम से। अगला क्वेश्चन देखिए, दांत की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं दोस्तों, दांत की जो सबसे ऊपरी जो परत होती है इसको किस नाम से जानते हैं, तो यहाँ पे दोस्तों दांत की सबसे ऊपरी जो परत है इसको अपन इनेमल के नाम से जानते हैं, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम फास्फेट की बनी हुई रहती है दोस्तों। और इनेमल सबसे दांत की सबसे ऊपरी परत है और इनेमल के नीचे की जो परत होती है वो डेंटाइन कहलाती है, ठीक है। इनेमल के नीचे की जो परत है वो डेंटाइन कहलाती है और इनेमल की वजह से दोस्तों दांत चमकीले होते हैं, ठीक है। इनेमल की वजह से दांत चमकीले होते हैं। और इनेमल बना हुआ किसका रहता है दोस्तों, कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम फास्फेट का। और शरीर का सबसे कठोर जो भाग है वो कौन हो जाएगा दोस्तों, इनेमल हो जाएगा, जो कि दांत के ऊपरी परत होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, किसकी वजह से दांत चमकीले होते हैं, तो इसके बारे में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो किसकी वजह से दांत चमकीले होते हैं, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, इनेमल, ठीक है। इनेमल की वजह से दांत चमकीले होते हैं, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, इनेमल। अगला क्वेश्चन देखिए, वयस्क मनुष्य में कर्तनक यानी कि इंसीजर दांतों की संख्या कितनी होती है, कर्तनक या इंसीजर दांतों की संख्या कितनी होती है, तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, मनुष्य में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं, ठीक है, कर्तनक, रदनक और अग्रचर्वणक और चर्वणक, ठीक है। तो चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। तो सबसे पहला जो दांत का प्रकार है वो कौन सा हो जाएगा, इंसीजर यानी कि कर्तनक। इसके जो दांतों की संख्या वो कितनी है दोस्तों, आठ है, ठीक है। इसके बाद कौन सा आता है दोस्तों, कर्तनक के बाद रदनक। रदनक की रदनक जो दांत है दोस्तों, रदनक की संख्या कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अग्रचर्वणक, ठीक है, इनकी संख्या कितनी है दोस्तों, आठ है। और लास्ट लास्ट में कौन सी है दोस्तों, मोलर यानी कि चवर्णक, ठीक है। तो उनकी संख्या कितनी होती है, बारह होती है। आठ आठ सोलह, बारह कितनी होती है, अट्ठारह और अट्ठाईस और चार बत्तीस, बत्तीस हो गए ना। तो ये बत्तीस दांतों की संख्या अपने शरीर के अंतर्गत। और इनका दंत सूत्र की बात करें, दंत सूत्र कौन सा हो जाएगा, दो एक दो तीन है, ठीक है। ये दंत सूत्र होता है वयस्क मनुष्य का, ठीक है। वयस्क मनुष्य का दंत सूत्र कौन सा हो जाएगा, दो एक दो तीन। अगला क्वेश्चन देखिए, वयस्क मनुष्य में रदनक यानी कि कैनाइन जो दांतों की संख्या कितनी होती है? तो इससे पहले अपन ने किसके बारे में डिस्कशन किया था? कर्तनक के बारे में, ठीक है। कर्तनक कितने थे? आठ थे। अब बता रहा है कि रदनक दांतों की संख्या कितनी होती है, तो रदनक दांतों की संख्या होती है चार, ठीक है। रदनक को किस नाम से जानते हैं? कैनाइन के नाम से या क्यूस्पिड के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो यहाँ पे अपना रदनक दांतों की संख्या कितनी हो जाएगी? चार है। कर्तनक की कितनी? आठ है। सबसे पहले कर्तनक आठ, उसके बाद रदनक चार, फिर वापस मतलब कि अगर चरवर्णक की आठ, और फिर बाद में लास्ट लास्ट में अपना जो बच गया चार वर्णक जिनकी संख्या कितनी होती है? बारह होती है, ठीक है। तो अब ये अगला क्वेश्चन भी आ गया अपने पास। मनुष्य वयस्क मनुष्य में अग्र चर्वणक की जो जो दांतों की संख्या होती है यानी कि प्रीमोलर दांतों की संख्या कितनी होती है, तो इसके बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कितनी होती है अग्र चर्वणक की यानी कि प्रीमोलर की संख्या कितनी होती है? आठ होती है, ठीक है। सबसे पहले चार सॉरी आठ, फिर चार, फिर आठ, फिर बारह, ठीक है। ये क्रम होता है दांतों की संख्या का। इंसीजर, इंसीजर की संख्या कितनी है दोस्तों? आठ है। केनाइन की संख्या कितनी है? चार। प्रीमोलर की संख्या कितनी? आठ। और मोलर की संख्या कितनी है? बारह है। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रीमोलर की संख्या कितनी होने वाली है? आठ होने वाली है, ठीक है। प्रीमोलर की संख्या कितनी? आठ है। तो यहाँ पे अपन ने देख लिया था कितनी होती है दोस्तों? आठ होती है। प्रीमोलर की संख्या आठ होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वयस्क मनुष्य में चर्वणक जो मोलर दांतों की संख्या कितनी होती है, तो इसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ दोस्तों। इनके दांतों का क्रम होता है आठ चार आठ बारह, ठीक है। सबसे पहले इंसीजर यानी कि कर्तनक आठ होते हैं, केनाइन यानी कि रदनक चार होते हैं। इसके बाद दोस्तों मतलब कि कौन सा आ गया? अग्र चर्वणक, इनको मतलब कि किस नाम से जानते हैं? परिमोलर के नाम से, जो कि आठ होती है। और इसके बाद मोलर जिसको अपन बारह संख्या होती है, मोलर को क्या बोलते हैं? चर्वणक, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बच्चों में दांतों की कुल संख्या कितनी होती है? तो बच्चों के अंतर्गत दांतों की कुल संख्या कितनी होती है, तो इसकी बात करें तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? बच्चों के अंतर्गत दांतों की कुल संख्या बीस होने वाली है, ठीक है। बच्चों के अंदर दांतों की संख्या कितनी होती है? बीस होती है, जिसको अपन मिल्क टीथ के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। दांतों को किस नाम से जानते हैं दोस्तों? बच्चों के दांतों को मिल्क टीथ के नहीं, दूध के दांत के नाम से भी जानते हैं। और मनुष्य के अंतर्गत दांत हमेशा मतलब कि दो बार जन्म लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बच्चों में कर्तनक इंसीजर दांतों की संख्या कितनी होती है? बच्चों की बात की जा रही है, ठीक है। तो बच्चों के अंतर्गत कर्तनक यानी कि इंसीजर दांतों की संख्या कितनी होती है, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा?
बच्चों के अंदर कर्तनक दांतों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? आठ होती है, ठीक है। बच्चों के अंदर कर्तनक दांतों की संख्या कितनी होती है? आठ होती है। इसके अलावा दोस्तों मतलब बच्चों की बात करें, पहले अपने वयस्क मनुष्य की बात की थी। वयस्क मनुष्य का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है दोस्तों दांतों का? तो यहाँ पे आठ चार आठ बारह होता है, ठीक है, इससे बत्तीस हो जाते हैं टोटल, ठीक है। लेकिन बच्चों की बात करें तो बच्चों के अंदर का जो कर्तनक दांत होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है? आठ होती है। इसके बाद दोस्तों रदनक की संख्या कितनी होती है? चार होती है, ठीक है। और इसके बाद जो अग्रचर्वणक यानी कि प्रीमोलर जो दांतों की संख्या वो कितनी होती है? जीरो होती है। और उसके बाद लास्ट में कौन सा बच गया? मोलर यानी कि चर्वणक, तो इनकी संख्या कितनी होती है? आठ होती है, ठीक है। तो आठ आठ सोलह और चार बीस हो जाते हैं, ठीक है। तो ये बच्चों का फॉर्मूला है और ये वयस्क मनुष्य का फॉर्मूला है, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए, बच्चों में रदनक यानी कि कैनाइन दांतों की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पे ऑलरेडी अपन ने डिस्कशन कर लिया है, चार होती है। कर्तनक, कर्तनक आठ होते हैं, रदनक कितने होते हैं? चार होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बच्चों में अग्रचर्वणक परिमोलर दांतों की संख्या कितनी होती है? तो इसके बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। बच्चों का जो फॉर्मूला होता है, बच्चों का फॉर्मूला क्या होता है? आठ चार जीरो आठ, ठीक है, ये बच्चों का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आता है अपना कर्तनक आठ, फिर बाद में रदनक चार, फिर दोस्तों अग्रचर्वणक यानी कि प्रीमोलर कितने होते हैं? जीरो। उसके बाद दोस्तों लास्ट में मोलर है जिसको अपन चर्वणक के नाम से जानते हैं, जो कि आठ होती है दोस्तों, ठीक है, इनकी संख्या। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? अगर चर्वणक की बात की जा रही है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे जीरो होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बच्चों में चर्वणक मोलर दांतों की संख्या कितनी होती है? तो इसके बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो लास्ट लास्ट में कितनी बचती है? आठ होती है, ठीक है। इसका बार बार फॉर्मूला बता रहा हूँ मैं दोस्तों, कितना होता है? आठ चार जीरो आठ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी ऐसी दांत, कौन सी ऐसी दांत है जो बच्चों में नहीं पाई जाती है? इनमें से ऐसी कौन सी दांत है जो कि बच्चों में नहीं पाई जाती है? यानी कि अग्रचर्वणक जो दांत बच्चों में नहीं पाए जाते, जीरो होती है उनकी संख्या, वो क्या कहलाती है दोस्तों? प्रीमोलर, ठीक है, प्रीमोलर अग्रचर्वणक, ठीक है। केनाइन को क्या बोलते हैं? रदनक। मोलर को क्या बोलते हैं? चर्वणक। और इसके अलावा दोस्तों ऊपर कौन सा बच गया? इंसीजर। इंसीजर को किस नाम से जानते हैं दोस्तों? कर्तनक के नाम से। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य में सबसे अंत में उगने वाले दांतों कौन हो, कौन से होते हैं दोस्तों? मनुष्य में सबसे अंत में कौन से दांत उगते हैं? तो इनकी बात करें दोस्तों अपने राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड मोलर, ठीक है। थर्ड मोलर यहाँ पे यानी कि जो चर्वणक दांत होते हैं जो कि सबसे अंत में उगते हैं, इनको किस नाम से जानते हैं दोस्तों? अकल डाढ़ के नाम से जानते हैं दोस्तों, ठीक है। यानी कि विजडम टीथ के नाम से जानते हैं, अकल डाढ़ या विजडम टीथ, जो कि किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? लास्ट लास्ट में कौन से दांत उगते हैं? थर्ड मोलर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दोबारा आते हैं दोस्तों? तो मनुष्य के जीवन काल में दोस्तों कितने दांत है कि जो जीवन काल जीवन काल में दो बार आते हैं? तो दोस्तों मतलब कि जो बचपन में बीस दांत उगते हैं, ठीक है, जो कि बीस दांत वापस गिर जाते हैं और वापस उगते हैं। तो यहाँ पे केवल बीस दांत ऐसे हैं जो कि वापस दोबारा जन्म लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी। अगला क्वेश्चन देखिए, जीभ जिसको अपन टंग भी कहते हैं दोस्तों, किस हड्डी से जुड़ी होती है दोस्तों, ठीक है। तो जीभ एक तरह की हड्डी नहीं है दोस्तों, ये क्या है, एक मांसपेशी है, ठीक है। तो ये दोस्तों किससे जुड़ी रहती है? तो इसका राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? हायोड बोन से, ठीक है, हायोड बोन से जुड़ा रहता है जीभ। अगला क्वेश्चन देखिए, औसत जीभ टंग की लंबाई कितनी होती है? औसत जीभ की लंबाई कितनी होती है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? दस सेंटीमीटर, ठीक है। औसत जीभ की लंबाई कितनी होती है? दस सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन देखिए, जीभ के ऊपरी स्तर पर उभरी हुई संरचना क्या कहलाती है? जीभ के ऊपर जो मतलब कि स्वाद लेने के जो ऊपर मतलब कि एक बारीक बारीक छिद्र होते हैं उनको किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेपिला के नाम से जाना जाता है, ठीक है। जो कि स्वाद स्वाद का अपन को अनुभव कराने के लिए कौन होते हैं दोस्तों? जीभ के ऊपर पेपिला होते हैं जो कि। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, जीभ के किस भाग में कड़वे स्वाद का अनुभव होता है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? जीभ के किस भाग में कड़वे स्वाद का अनुभव होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? जीभ जीभ किस प्रकार की आकृति होती है दोस्तों? इस प्रकार की कुछ जीभ की आकृति होती है। तो यहाँ पे जो अग्र भाग है ये दोस्तों मीठे मीठे का अनुभव कराता है, ठीक है। और इसके जो किनारों का भाग, अग्र भाग के जो किनारों का भाग है ये अपन को खारेपन का अनुभव कराता है, ठीक है, नमकीन का भाग मतलब अनुभव कराता है। और लास्ट में जो ये भाग है दोस्तों ये किसका अनुभव कराता है? कड़वे स्वाद का अनुभव कराता है, ठीक है। तो जीभ के कितने भाग हो गए दोस्तों? अग्र और मध्य और पश्चिम, ठीक है। तो जीभ के अंदर का जो कड़वे का अनुभव कौन कराता है दोस्तों? पीछे का भाग अनुभव कराता है। सबसे आगे का भाग क्या अनुभव मतलब भाग क्या किस चीज़ का अनुभव कराता है? मीठे का अनुभव कराता है, ठीक है। और आगे का जो मतलब कि कॉर्नर है यानी कि जो किनारे है दोस्तों वो किसका अनुभव कराते हैं? नमकीन का, यानी कि खारेपन का अनुभव कराते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एलिमेंट्री कैनल यानी कि आहार नाल की लंबाई कितनी होती है दोस्तों? तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? एनिमल एलिमेंट्री कैनल का लंबाई कितनी होती है? नौ मीटर। अगला क्वेश्चन देखिए, सबसे बड़ी लार ग्रंथि यानी कि सलाइवरी ग्लैंड कौन सी होने वाली दोस्तों? सबसे बड़ी लार ग्रंथि की बात की जा रही है, ठीक है। सबसे बड़ी लार ग्रंथि की बात करें तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेरोटिड जो ग्रंथि है दोस्तों, पेरोटिड ग्रंथि जो कि सबसे बड़ी लार ग्रंथि होने वाली है, ठीक है, पेरोटिड ग्रंथि।
अगला क्वेश्चन देखिए, सबसे छोटी लार ग्रंथि कौन सी हो जाएगी? तो सबसे छोटी लार ग्रंथि की बात करें तो कौन सी हो जाएगी? सबलिंगुअल ग्रंथि, ठीक है। सबलिंगुअल ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि है लार ग्रंथि के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सबसे ज़्यादा लार उत्पादित करने वाली ग्रंथि कौन सी हो जाएगी? तो सबसे ज़्यादा लार उत्पादित करने वाली ग्रंथि कौन सी है दोस्तों? इसकी बात करें तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? सब मैंडिबुलर, ठीक है। सब मैंडिबुलर सबसे ज़्यादा लार उत्पन्न करने वाली ग्रंथि है, सब मैंडिबुलर। ये दोस्तों मतलब कि जो ग्रंथियां हैं तीनों की तीनों लार ग्रंथियां कहाँ पे पाई जाती हैं? जो अपना निचला जबड़ा होता है, जबड़े के नीचे दोस्तों ये तीनों की तीनों ग्रंथियां पाई जाती है। सब मैंडिबुलर, सबलिंगुअल और पेरोटिड ग्रंथियां, तीनों की तीनों ग्रंथियां दोस्तों कहाँ पे पाई जाती हैं? जबड़े के नीचे, नीचे की तरफ, है ना। सबसे ज़्यादा लार उत्पादन कौन करती है? पेरोटिड ग्रंथि। और सबसे कम लार उत्पादित करती है कौन करती है? सब मैंडिबुलर। अगला क्वेश्चन देखिए, लार किसके पाचन में मदद करता है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? लार, लार किसके पाचन में मदद करता है दोस्तों? स्टार्च को, ठीक है, स्टार्च के पाचन में मदद करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, लार में पाए जाने वाला वह कौन सा एंजाइम है जो कि भोजन में स्थित स्टार्च यानी कि स्टार्च को माल्टोज में बदलता है दोस्तों? स्टार्च को माल्टोज में बदलने का कार्य कौन करता है? तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? टाइलिन। टाइलिन एंजाइम जो कि स्टार्च को किसमें बदलता है दोस्तों? माल्टोज के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन देखिए, लार में उपस्थित वह कौन सा एंजाइम है जो कि बैक्टीरिया को मारने में काम में आता है? तो लार के अंतर्गत ऐसा कौन सा एंजाइम उपस्थित है जो कि बैक्टीरिया मारने के अंतर्गत काम में आता है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाइसोसोम। लाइसोसोम जो कि दोस्तों मतलब कि बैक्टीरिया को मारने में काम में आता है। लाइसोसोम जो एंजाइम है दोस्तों, एक तो लार में उपस्थित होता है, एक इसके अलावा दोस्तों आंसू के आंसू होते हैं ना, आंसू जो टीयर्स जिसको अपन टीयर्स भी बोलते हैं दोस्तों, उनके अंतर्गत लाइसोसोम एंजाइम उपस्थित होता है जो कि बैक्टीरिया को मारने में यूज किया जाता है। एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं दोस्तों? तो एंजाइम का जो प्रोटीन भाग इसको किस नाम से जानते हैं दोस्तों? पोनीजाइम, ठीक है। एंजाइम के प्रोटीन, एंजाइम के जो भाग है दोस्तों उसको किस नाम से जानते हैं दोस्तों? पोनीजाइम के नाम से। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारे लार यानी कि सलाइवा का पीएच मान कितना होता है? सलाइवा को दोस्तों लार के नाम से जानते हैं, इसका पीएच मान कितना होता है? तो लार का पीएच मान हो जाएगा 6.8 पीएच मान, जो कि हल्की अम्लीय होती है, ठीक है। और इसमें लगभग लार के अंतर्गत 98% जल पाया जाता है, 98% लार के अंतर्गत जल पाया जाता है। और इसकी प्रकृति किस प्रकार की होती है? अम्लीय होती है, ठीक है, अम्लीय।
और दोस्तों मतलब कि लार सबसे ज़्यादा उत्पादित कौन करती है, कौन सी ग्रंथि करती है? पेरोटिड ग्रंथि करती है। और सबसे कम कौन सी करती है? सब मैंडिबुलर, ठीक है। और लार की ग्रंथियाँ टोटल कितनी है? तीन है दोस्तों, सबलिंगुअल, सब मैंडिबुलर और दोस्तों पेरोटिड ग्रंथियाँ, तीनों की तीनों जबड़े के नीचे पाई जाती है। मनुष्य के मुख्य गुहा में किसका पाचन शुरू होता है दोस्तों? तो मनुष्य का जो मुख्य गुहा है इसमें किसका पाचन शुरू होता है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुख्य गुहा के अंतर्गत कार्बोहाइड्रेट का पाचन शुरुआत होती है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, वह कौन सा पदार्थ है जो चौदह वर्ष की आयु तक बच्चों में विकास में अत्यंत महत्वपूर्ण है? तो बच्चों के विकास के लिए चौदह वर्ष की आयु से कम के लिए दोस्तों क्या इंपॉर्टेंट है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर हो जाएगा प्रोटीन, ठीक है। प्रोटीन जो कि स्त्री निर्माण, देह निर्माण के नाम से भी जाना जाता है, तो ये कौन सा हो जाएगा? प्रोटीन, जो कि चौदह वर्ष के बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भोजन नलिका यानी कि फूड पाइप की लंबाई कितनी होती है? तो भोजन नलिका की लंबाई की बात करें तो यह कितनी लंबाई हो जाएगी? पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है। भोजन नलिका की लंबाई कितनी है? पच्चीस सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन देखिए, आमाशय में भोजन कितने समय तक रहता है दोस्तों? तो आमाशय के अंतर्गत जो भोजन दोस्तों कितने समय तक रहता है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार पाँच घंटे तक। चार पाँच घंटे तक दोस्तों आमाशय के अंतर्गत भोजन उपस्थित रहता है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो ये थी दोस्तों आज की छोटी सी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, see you again दोस्तों। आमाशय जो पाचन तंत्र यानी कि डाइजेशन सिस्टम से रिलेटेड और भी क्वेश्चन है दोस्तों, वो भी मैं अगले वीडियो में अपलोड कर दूंगा।